जहरे पर जुरियां के उपड़ याती है तो देखे जुरियां को wrinkles बोलते हैं जुरियां जो है तो देखे जो basic ए कोई भी सरीर है उसके सबसेच छोटी unit किया है structural function किया है कोसिका में cell में 70% किया है water तब 30% किया है salt और mineral है ताब देखे जोरियां पड़ने में around 37 percent का है साल का है तो हम लोग पूरा concentration इधर दोने हैं इधर देखते नहीं बडेखे यहां पर क्या है कि 70 परसंठ को आप मेंटेन करें पहले 30 परसंठ मेंटेन होगा तो तो देखें इसमें करना क्या है तो देखें पानी में हलका सा नमक मिला कर पिएंगी तो फाइदा क्या होगा कि देखें काम क्या है कि एक NACL एक sodium ploid अपने तरफ छह वाटर की molecule को बाज़े रखता है यानि सेल के अंदर अगर नमक है साल्ट है तो वह एक एक वाटर की molecule को बाद़ रखेगा अगर माल जी आप एक सेस्वम पीते हैं तो यह सौल्ट जो है पसीने के साथ निकल आगा यह नुक्सान नहीं पुछाएगा तो नहीं आप पहला काम करिए कि 70% जो वाटर है उसको इसको सेल में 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 टेन रखें तो सेल में में टेन रख तो सेल के अंदर पानी का इमाउन ज्यादा रहेगा जब पानी का इमाउन ज्यादा रहेगा तो जुरियां कम पड़ेगी दूसरा क्या है कि यह तो 30% साल्ट यह मिनरल लिखा गया ना सही मात्रा में रहेगी तो सेल फुली रहेगी टर्जिट रहेगी टर्जिट मतलब करेंगे गया करना क्या है कि पके हुए पपीते को पीस कर पीस कर चेहरे पर लेब करें यानि गुदा उसका निकालने उसको पीस ने फिर चेहरे पर लेब करें तो अच्छा कोमाल होकर निकर उठेगी पहला यासानिस कर सकते हैं घर में भी दूसरा है नारंगी के जब छिलके लाए नारंगी जब लाएं तो उसके चिल्कें को फेके है मदला लिजितम हके उसका फेक हैं उसका कहा, तो इस तरह से इतना vibe कर सकते हैं तो तो chill हुथ एंधर लिखे सब्सक्राइब है, 38 ताइब के साल्ट फिर्ट में रखिए, है तो 28 टाइब के साल्ट का कंबिनेशन है इसमें छोड़ी छोड़ी गोली आते हैं तो चार-चार गोली आप तीन टाइम खाईए तो साल्ट कंसेंट्रेशन मेंटें हो जाएगा या आपने पानी पी के 70% वाला मेंटेन किया अब इस दवा को खाएंगे तो जो 30% वाला हो भ चाहते हैं तो एक असोगा की वाती है होमेपथिक दवा है ददस बूथ टीन टाइम लेजी आप सुबह दो परसाम हलके से गुनगुने पानी में ठीक है हलके गुनगुने पानी में है घुनगुने पानी में आप लीजए और आपकी त्चार ग्दम पहली खुब सरोशी ज जाएगी थैंक्यू धन्यवाद और आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं आपको अच्छा लगा तो भी लिखे और प्लेज इसको सब्सक्राइब करें ताकि जादा जादा लोग इसे जूड़ सकें और नए अपडेट आपको मिलते रहे हैं थैंक्यू धन्यवाद